सब्सक्राइब करने के लिए मैं बहुत जादा खुश हूँ आप सभी लोगों पर मुझे बहुत जादा प्राउड फिल हो रहा है कि आप लोगों ने मुझे सपोर्ट किया शायद मेरी वीडियो को थोड़ा पसंद किया और अपनों के लगा कि यार इस इनसान को सपोर्ट करना चाहिए तो मैं बहुत जादा खुश हूँ और आप सभी लोगों का थैंक्फुल हूँ आप सभी लोगों के बहुत दोश्चुक्रिया कि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया कि एटलिस्ट अब 501 सब्स्क्राइबर हो चुके हैं 23 अपरेल 2019 को मैंने अपना यह चनल स्टार्ट किया है 23 अपरेल 2019 से लेकर 23 अपरेल 2020 और 23 अपरेल 2021 हो चुका है अ मत आप तकरीब यह समझ लो कि 20 साल हो चुक है धाई सालों में हमने 501 सब्सक्राइबर गेन किया है रीजन चाहे जो भी रहा हो मैं ट्रेवलिंग वीडियो बनना चाता हूँ ट्रेवल नहीं कर सकता विकॉज अफुछ रिस्पॉंसिबिलिडीज है काम करना होता है जोग परजाना होता है खेर जैसे तैसे कैसे भी करके इतने तो हुए अब मुझे लग रहा है कि ग्रोथ की स्पीड थोड़ी सी बढ़ने वाली है इविन बढ़ चुकी है मैं तकरीबन 10-15 दिनों से देख रहा हूँ थोड़ी ग्रोथ की स्पीड बढ़ी है लोग सपोर्ट कर रहे है और व्यूस भी ठीक ठाक आ रहे हैं कॉमेंट्स कर रहे हैं लोग तो यह मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मने दो दिनों पहले फेस्बुक पर इंस्टाग्राम स्टोरीज में और वाटसप के स्टेटस में एक बात शेयर की थी वह यह कि गाइस अभी मुझे 12 सब्सक्राइबर्स और चाहिए 500 कंप्लीट करने के लिए तो काफी सारे लोगों ने मुझे वाटसप पर रिप्लाइ किया इंसा स्टोरी पर कॉमेंट किया फेस्बुक पर भी कॉमेंट किया कि भाई हो जाएंगे एंड जैसा लोगों ने वादा कि सब्सक्राइब हो भी गए तीन लोगों ने मुझे से कहा था कि भाई वीडियो में हमारा नाम जरूर ले लेना तो यह वीडियो बनाने का एक यह भी रिजन है कि उन्हों का नाम लेना है सो स्टार्ट करते हैं 499 नंबर पे जो हैं उनका नाम है शक्ति कुमार उनका भी चै चैनल होगा आप लोग चेक आउट जरूर कर लेना अब मेन बात करते हैं वह यह कि यार किसी भी यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज होने के लिए उस पर मोनेटाइजिसन अन होने के लिए लगते हैं एक हजार सब्सक्राइबर और चार हजार घंटे का वाश टाइम हमारे इस चैनल पर एक हजार घंटे का वाश टाइम कंपलीट हो चुका है अब हमें चाहिए सिर्फ तीन हजार घंटे का वाश टाइम और सब्सक्राइबर चाहिए होते हैं 1000 जिसमें से 501 हो चुके हैं 499 बचे हुए हैं जैसे आप लोगों ने अब तक इतना सपोर्ट किया वैस कुछ प्लान ऐसा बन रहा है कहीं ट्रेवल करने का सो आप लोगों को कुछ ट्रेवल डेस्टिनेशन दिखाई देंगे मुंबई के जो आसपास वाले हैं एंड मैं प्लान कर रहा हूं कि यह डिसम्बर खतम होने के बाद जनवरी में कहीं मुंबई के बाहर भी निकलेंगे तो सबसे पहले जो बड़ी-बड़ी प्लेसे हैं यहां पर महाराष्ट्रा में जो फेमस फेमस प्लेसे हैं उनको तौर करेंगे और उनके बाद महाराष्ट्रा में नेकलेंगे इस तुडियो में बस इतना ही यही आप लोगों को सब्सक्राइब आ था कि बटन को दबाका श्ट्राइब नहीं किया है तिंक यूश मच वाचिंग बाइए मिलते है नेक्स्ट व्लाग में इतना प्यारा बाई के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं